हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सभी? आशा करती हूँ आप सभी बहुत ही अच्छे होंगे। स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel smart study 101 पर और मैं हूँ दिव्या वर्मा। दोस्तों, आज का टॉपिक है पुनर्जागरण कालीन चित्रकला, बंगाल शैली या फिर ठाकुर शैली। और इससे पहले हम लोगों ने पढ़ा था कालीघाट की चित्रकला, तो वो टॉपिक आपका बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट था। अगर आप लोगों में से कोई ऐसा है जिसने वो वीडियो नहीं देखी तो जाकर देख लीजिए। और आज का टॉपिक तो उससे भी ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। और जो Lucknow University के विद्यार्थी हैं वो कमेंट करते हैं, कहते हैं कि Lucknow University की वीडियो बनाइए, तो आप लोग अपना सिलेबस एक बार देखिए, आपके सिलेबस में ये सारे टॉपिक हैं। जो kanpur University का सिलेबस है वही आपका Lucknow University का है। सेकंड पेपर में हाँ थोड़ा बहुत चेंजेस हैं, लेकिन फर्स्ट पेपर आपका सेम है। तो दोनों यूनिवर्सिटी के विद्यार्थी इस वीडियो को देख सकते हैं, ठीक है। तो वीडियो अगर आपको पसंद आती है, आपके लिए हेल्पफुल रहती है, तो प्लीज़ दोस्तों वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा और इसी प्रकार की अन्य वीडियोस देखने के लिए हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। और जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं कि हम आपकी सहायता करने के लिए Telegram चैनल पर भी उपलब्ध हैं, तो आप वहां पर भी हमें ज्वाइन कर लीजिएगा और जिसकी लिंक मैंने इस वीडियो के कमेंट बॉक्स में पिन कर दी है। तो देखिए यहाँ पर बंगाल शैली या फिर ठाकुर शैली, इसमें आपको पहले तो पढ़ना है बंगाल शैली के बारे में, उसके बाद में आपको पढ़ना है जो बंगाल शैली से संबंधित चित्रकार हैं। मैंने आपको सिलेबस पूरा बताया हुआ है, आप एक बार सिलेबस देख लीजिए, आपको समझ में आ जाएगा कि आपको क्या-क्या चीज़ें पढ़नी हैं, ठीक है। तो चलिए फिर पढ़ना स्टार्ट करते हैं। पुनर्जागरणकालीन चित्रकला, बंगाल शैली या फिर ठाकुर शैली। 19वीं शताब्दी के अंत तक और 20वीं शताब्दी के लगभग मध्य तक अंग्रेजों के प्रति भारतीयों में असंतोष व्याप्त हो चुका था और राष्ट्रभक्ति की भावना अपनी चरम सीमा तक पहुंच चुकी थी। अंग्रेजों ने शासन के साथ ही अपनी विदेशी संस्कृति भी भारतीयों के मानस में उत्पन्न करने का प्रयास किया। इसका प्रभाव कला जगत पर भी पड़ा। तो देखिए, सभी जानते हैं कि स्वतंत्रता से पहले भारत में अंग्रेजों का शासन था और अंग्रेज शासन करने के साथ ही साथ अपनी यूरोपीय संस्कृति को भी भारतीयों पर थोपना चाहते थे। वो चाहते थे कि जैसा उनका रहन सहन है, उनकी चीज़ें हैं, वो सारी चीज़ें भारतीय लोग ग्रहण करें और इसका प्रभाव कला जगत पर भी पड़ा। जो कॉलेज इन लोगों ने बनवाए वहाँ पर यूरोपीय पद्धति से शिक्षा दी जाती थी, ना कि भारतीय पद्धति से। क्लियर हुआ इतना? आगे देखिए, लगभग 1850 ईस्वी में भारत के तीन प्रमुख स्थानों पर कला के स्कूल खोले गए, मुंबई, कोलकाता और मद्रास, जहां पर पाश्चात्य शैली में भारतीयों को शिक्षा दी जाने लगी। अपनी उच्च कला को भुलाकर भारतीय विद्यार्थी पाश्चात्य की यथार्थवादी शैली में आंखें मूंद कर चित्र बनाना प्रारंभ कर दिए। अब देखिए यहाँ पर 1850 ईस्वी के समथिंग भारत में तीन स्थानों पर कला के स्कूल खोले गए, मुंबई, कोलकाता और मद्रास। स्कूल तो ये तीनों भारत में थे, लेकिन यहाँ पर भारतीयों को पाश्चात्य शैली में शिक्षा दी जाती थी, यूरोपियन स्टाइल में। अंग्रेजों की मंशा क्या थी कि भारतीय अपनी परंपराओं को, अपने कल्चर्स को भूल के यूरोपियन स्टाइल अपनाएं, तभी तो अंग्रेजों को भारत में अच्छे से शासन करते बनेगा। लेकिन कुछ लोग ऐसे थे जो अंग्रेजों के प्रति आवाज़ उठाने के लिए साहस रखते थे और कुछ लोग जो गरीब थे, पढ़े लिखे नहीं थे, वो उन्हीं के इशारों पर चलते थे, मजबूर थे। ऐसे वातावरण में अठारह सौ चौरासी ईस्वी में ईवी हैवल महोदय मद्रास कला विद्यालय में प्रधान शिक्षक यानी प्रधानाचार्य नियुक्त हुए। ये 6 जुलाई अठारह सौ छियानवे को स्थानांतरित होकर कलकत्ता आए। उन्होंने देखा कि भारतीय विद्यार्थी पाश्चात्य शैली में अनुकरण कर रहे हैं। सच्चे कला प्रेमी होने के कारण उन्हें दुख हुआ और इसी समय वे अवनींद्रनाथ टैगोर से मिले और उन्हें भारतीय कला की ओर प्रेरित किया। ईवी हैवल की प्रेरणा से कोलकाता में भी भारतीय कला की कक्षाएं होने लगी। जब ईवी हैवल स्थानांतरित होकर कलकत्ता विद्यालय आए तो उन्होंने क्या देखा, जो भारतीय विद्यार्थी हैं वो पाश्चात्य कला को अपना रहे हैं, विदेशी जो कला है उसका अनुकरण कर रहे हैं, जबकि भारत में भी अजंता, एलोरा, बाघ की गुफाएं और राजस्थानी शैली कितनी अच्छी अच्छी कलाएं हैं, उसका अनुकरण करने के बजाय यूरोपीय स्टाइल को अपना रहे हैं। तो इनको देखकर बड़ा दुख होता है। और फिर ये क्या करते हैं, अवनींद्रनाथ टैगोर से मिलते हैं। अवनींद्रनाथ टैगोर ही बंगाल शैली के प्रणेता माने जाते हैं और ये इनसे मिलते हैं। उसके बाद में ईवी हैवल की प्रेरणा से ही कोलकाता में भी भारतीय कला की कक्षाएं स्टार्ट हो जाती हैं। यहीं से आंदोलन होने लगे, जिसे बंगाल आंदोलन या पुनर्जागरण के नाम से पुकारा जाता है। पुनर्जागरण का अर्थ होता है कि किसी पुरानी चीज़ को दोबारा से प्रकाश में लाना। तो राजस्थानी कला, अजंता कला, बाघ, ये सारी पुरानी कलाएं हैं, तो इन्हीं का अनुकरण होना फिर से स्टार्ट हुआ। इन्हीं की प्रेरणा से यानी ईवी हैवल की प्रेरणा से भारतीय प्राचीन कलाओं के प्रति लोगों में जागरूकता उत्पन्न हुई। इस समय जिस शैली का विकास हुआ उसे बंगाल शैली या ठाकुर शैली के नाम से जाना जाने लगा। अब इसे बंगाल शैली या ठाकुर शैली क्यों कहते हैं? क्योंकि इसके प्रणेता कौन है? अवनींद्रनाथ ठाकुर। तो इसका नाम हो गया ठाकुर शैली। और बंगाल शैली नाम क्यों है? क्योंकि यह बंगाल में चली। आगे देखते हैं, अवनींद्रनाथ टैगोर ने अपने माध्यम से शिल्पियों की एक श्रृंखला तैयार की जो कि देश के कोने-कोने में फैल गए और वहीं पर रहकर भारतीय आंदोलन को सफल बनाने का प्रयास किया। तो ईवी हैवल ने क्या किया, कलाकारों का एक संगठन बनाया और उनमें से एक एक करके सभी कलाकारों को देश के अलग-अलग कोनों में भारतीय कला का प्रचार करने के लिए भेज दिया।
और वहीं पर रहकर ये कलाकार अपनी भारतीय कला का प्रचार प्रसार करने लगे। जबकि इस कला को अधिक विकसित करने के लिए इस समय पुस्तकें भी लिखी गईं। ऐसा लिखा गया है कि आधुनिक कलाओं के लिए आनंद कुमार स्वामी, ये श्रीलंका के हैं, व ईवी हैवल ने ज्योति तैयार की और अवनींद्रनाथ टैगोर ने बीज बोया जो कि शाखाओं के रूप में पल्लवित हो रहा है। तो भारतीय कला को बढ़ावा देने के लिए अवनींद्रनाथ टैगोर और ईवी हैवल का महत्वपूर्ण योगदान रहा है, इसे ध्यान रखिएगा। भारतीय कला को बढ़ावा देने के लिए कुछ पुस्तकें भी लिखी गई हैं, देख लीजिए यहाँ पर। अवनींद्रनाथ ठाकुर की सहायता से भारतीय कला शैली में अनेक प्रयोग हुए। ईवी हैवल ने Indian painting and sculptures, idols of Indian art, the Bengal Pat तथा अजंता फ्रेस्कोज नामक पुस्तकों को प्रकाशित किया और भारतीय कला के प्रति विश्व का ध्यान आकृष्ट किया। इन सभी पुस्तकों के लेखक कौन हैं? ईवी हैवल। थोड़ा ध्यान से पढ़िएगा क्योंकि इस बार आपका पेपर ऑब्जेक्टिव टाइप है और ये सिलेबस कंप्लीट होते ही ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन भी आप लोगों को करवाए जाएंगे। तो आपको ये सारी पुस्तकें अच्छे से याद कर लेनी हैं। और ये पुस्तकें क्यों लिखी गईं? तो पुस्तकें इसलिए लिखी गईं ताकि लोग इन पुस्तकों को पढ़ें और भारत की कला के प्रति जागरूक हों। अवनींद्रनाथ टैगोर ने भी भारतीय शिल्प षडंग तथा अल्पना आदि पुस्तकें लेकर भारतीय कला का प्रचार किया। तो भारतीय शिल्प षडंग ये अवनींद्रनाथ टैगोर की पुस्तक है, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट पुस्तक है, इसे ध्यान रखिएगा। ईवी हैवल ने भारतीय कलाकारों को पाश्चात्य कला के अनुकरण के बजाय अपने अतीत को देखो तथा चित्र बनाओ का संदेश दिया। ईवी हैवल ने भारतीय कलाकारों को यह संदेश दिया कि अतीत को देखो और चित्र बनाओ। अतीत को देखो और चित्र बनाओ से तात्पर्य ये है, अतीत यानी कि प्राचीन भूतकाल। तो जो पुरानी कलाएं हैं जैसे राजस्थानी कला और आपकी अजंता कला, बाघ कला, इन कलाओं को देखिए और इनका अनुकरण कीजिए।
बंगाल शैली को विभिन्न स्कूलों में आगे बढ़ाने का योगदान अवनींद्रनाथ टैगोर व उनके शिष्यों क्षितीन्द्रनाथ मजूमदार, असित कुमार हल्दर, नंदलाल बोस तथा समरेंद्रनाथ गुप्ता को जाता है। बंगाल शैली को आगे बढ़ाने का श्रेय किसको जाता है? अवनींद्रनाथ टैगोर को व उनके शिष्य क्षितीन्द्रनाथ मजूमदार, असित कुमार हल्दर, नंदलाल बोस और समरेंद्रनाथ गुप्ता। ठीक है, ये सभी अवनींद्रनाथ टैगोर के शिष्य थे। चलिए आगे देखते हैं। शांति निकेतन के कला विभाग की स्थापना अवनींद्रनाथ टैगोर ने की। लाहौर के कला संस्थान के कार्यभार को समरेंद्रनाथ गुप्ता ने संभाला। जयपुर के राजकीय कला विद्यालय में शैलेंद्रनाथ डे प्रधानाचार्य नियुक्त हुए। लखनऊ के राष्ट्रीय कला विद्यालय में असित कुमार हल्दर प्रधानाचार्य बने। मद्रास के कला विद्यालय में देवी प्रसाद रॉय चौधरी ने कार्यभार संभाला। इलाहाबाद में क्षितीन्द्रनाथ मजूमदार प्रधानाचार्य बने।
मैसूर में के वेंकटप्पा ने कला का प्रचार प्रसार किया और कनु देसाई तथा रविशंकर रावल ने गुजरात में रहकर बंगाल शैली को आगे बढ़ाने का कार्य किया।
तो ये सब वही कलाकार हैं जो अवनींद्रनाथ टैगोर के द्वारा देश के अलग अलग कोनों में भारतीय कला का प्रचार प्रसार करने के लिए भेजे गए थे। और 1907 में अवनींद्रनाथ टैगोर ने Indian society of oriental art नामक संस्था की स्थापना की। ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इसे ध्यान रखिएगा। 1907 में, 1908 कट कर दीजिए, 1907 में अवनींद्रनाथ टैगोर ने Indian society of oriental art नामक संस्था की स्थापना की। नेक्स्ट पॉइंट, नंदलाल बोस ने 1922 में कोलकाता के कला भवन में अध्यक्ष पद को ग्रहण किया। तो यहाँ पर बंगाल शैली समाप्त होती है। नेक्स्ट टॉपिक है बंगाल शैली की विशेषताएं। सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट तो यही है आपकी विशेषताएं, क्योंकि यहाँ से क्वेश्चन सबसे ज़्यादा पूछे जाएंगे। बंगाल शैली की प्रेरणा स्रोत अजंता, मुगल और राजपूत शैलियाँ हैं। बंगाल शैली की प्रेरणा स्रोत कौन सी शैलियाँ हैं? अजंता, मुगल और राजपूत। इस शैली में पौराणिक कथाएं, ऐतिहासिक प्रसंग और सामाजिक जनजीवन व प्रेम आख्यान प्रमुखता से चित्रित हुए हैं। तो ये हो गए बंगाल शैली के विषय, यानी किन विषयों का चित्रण हुआ है, तो पौराणिक कथाएं जैसे रामायण, महाभारत, इस प्रकार की कथाएं, और ऐतिहासिक प्रसंग यानी कि जो इतिहास से संबंधित हैं, सामाजिक जनजीवन यानी उस समय का जो समाज था उसका चित्रण हुआ है, और प्रेम आख्यानों का। फिर नेक्स्ट पॉइंट है, रेखांकन के महत्व को इस शैली में पुनः प्रतिष्ठित किया गया। तो रेखांकन का यहाँ पर विशेष महत्व रहा है। चित्रों में गति व लय लाने के लिए रेखांकन पर बल दिया गया। वास पद्धति बंगाल शैली की प्रमुख विशेषता है, जिसका भारत में प्रयोग सर्वप्रथम अवनींद्रनाथ टैगोर ने किया। ध्यान रखना है कि बंगाल शैली के जो कलाकार थे उनकी टेक्निक क्या थी, तो वास पद्धति। यहाँ से क्वेश्चन तो जरूर एक आएगा। और बंगाल शैली के जो प्रणेता चित्रकार हैं वो कौन है? अवनींद्रनाथ टैगोर। और अवनींद्रनाथ टैगोर ने ही भारत में सबसे पहले वास पद्धति का ही वास पद्धति की शुरुआत की थी, या फिर भारत में वास पद्धति का जनक कौन है? अवनींद्रनाथ टैगोर। तो कई सारे क्वेश्चन बन सकते हैं यहाँ पर। वास रंगों की योजना मंदभूत रहती है। वॉश रंगों की योजना कैसी है? मंदभूत, यानी कि ये बहुत ज़्यादा डार्क नहीं होते हैं, ये थोड़ा धूमिल होते हैं। वॉश चित्रों में विदेशी रंग का ही प्रयोग होता था व विदेशी कागज का ही प्रयोग होता था। तो ध्यान रखना है जो आपकी टेक्निक है वो बदल गई थी। पहले तैल रंगों में चित्रण होता था, फिर बंगाल शैली में वॉश पद्धति का प्रचलन हुआ, लेकिन कागज विदेशी ही था और रंग भी विदेशी ही थे। फिर अगला देखिए, बंगाल शैली के चित्र प्रायः माप में छोटे होते थे। जो चित्रों का आकार था वो कैसा था? छोटा था। Bangal School से ही आधुनिक भारतीय चित्रकला का प्रारंभ होता है। एक यहाँ से क्वेश्चन बनेगा कि आधुनिक भारतीय चित्रकला का प्रारंभ कहाँ से होता है, तो Bangal School से। और ऐसे भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि आधुनिक भारतीय चित्रकला के पितामह कौन हैं, जनक कौन है, या फिर शुरुआत किसने की, तो कौन है? अवनींद्र नाथ टैगोर। अवनींद्र नाथ टैगोर या फिर अवनींद्र नाथ ठाकुर। Bangal School Raja Ravi Varma के विरुद्ध था, ध्यान रखिएगा, राजा रवि वर्मा के विरुद्ध था। क्यों विरुद्ध था? क्योंकि राजा रवि वर्मा जो विदेशी टेक्निक थी तैल रंग में चित्रण करते थे, इसीलिए इनके विरुद्ध था। और पैग Bangal School के विरुद्ध था। जो पैग ग्रुप था, प्रोग्रेसिव आर्टिस्ट ग्रुप, ये Bangal School के विरुद्ध था। और ये जो पैग ग्रुप है ये आपके सिलेबस में है, ये आगे आपको पढ़ाया जाएगा। तो यहाँ पर बंगाल शैली की विशेषताएं समाप्त हुई। बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक था। अगर आपको कोई पॉइंट समझ में ना आया हो तो आप हमसे Telegram चैनल पर कांटेक्ट कर सकते हैं। बाकी वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक शेयर जरूर कीजिएगा और इसी प्रकार की अन्य वीडियोस देखने के लिए हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। मिलते हैं दोस्तों ऐसी किसी नई वीडियो के साथ, तब तक आप जुड़े रहिए हमारे साथ। धन्यवाद दोस्तों, जय हिंद।